राजधाने चनिगर में जहां स्वास्थे विभाग मुस्तैद है तो वहीं हर्याना के स्वास्थे मंतरी अनलविज का गरही जिले में कोरोना वाइरस को लेकर विभाग कितना मुस्तैद है और स्वास्थे मंतरी ने स्वास्थे विभाग को साथधान रहने की नसीहत दी है प सूबे के सभी नागरिक हस्पतालों में आयोसलिशन वाज स्थापित किये गए है। महीं प्रदेश के स्वास्त मंत्रिया निविज के ग्रह जिले में प्रशासन कितना मुस्तेद है। ये जानने का प्रयास क्या है हमारे संबाद दाता ने। चीन से आये घातक क्रोना वाइरस को लेकर प्रदेश के स्वास्ते विभाग ने किस तरह की त्यारी की है। को लेकर हम पहुंचे हैं अंबाला के नागरिक हस्पताल में हम अंबाला के इस नागरिक हस्पताल में रियल्टी चेक करेंगे कि आखिर प्रदेश के स्वास्ते विभाग ने इस घातक वाइरस को लेकर किस तरह की त्यारिया की हैं अम्बाला शहर के नागर का स्पताल में आइसलेशन वार्स थापित किया गया है वहीं प्रिश्टासन भी मुझ्देद नज़राया है डोक्टरों ने बताया कि करोना वार्स से निपटने के लिए विभाग पूरी तरह से तैयार है वहीं विभाग वार्स के प्रती लोगों को जागरूग भी कर रहा है प्रदेश में करोना वार्स के छे संदिक मामले जो हैं वो सामने आ चुके हैं और हर्याणा के स्वास्थे मंतरी अनिलविज हमारे साथ हैं और हैं उनको ट्रेक कर रहे हैं और वो ठीक है सारे प्रेटन स्थलों के अगर बात करें प्रेटन्स ठल हो एरपोर्ट हो वहाँ पर किस त्रीके की त्यारिया की गई है नहीं है अंतराश्टी एरपोर्ट कोई नहीं है तो जो गुड़गाओं का है पालम का एरपोर्ट है वो दिली के अंतरगत आता है लेकिन हमने कहा है कि उनसे भी अपना संपर्क रखा जाए क्या कुछ विशेश प्रबंग ने इसके कोई स्पेसिफिक मेडिसन नहीं है सिम्टोमेटिक इसके और ट्रेटमन्ट किया जाता है जैसे जैसे सिम्टोम होते हैं उसकी जो आल्रेडी धोईया है और वो सम्मारे डक्टर सक्षा मैं उसको देने के लिए क्या नेपाल चीन थ प्रडेश कहार किया जारा है वागि माईग्रेटरी लोग और बहुत होते हैं सबको तो तैयार नहीं किये जा सकता हुआ तो ये थे हमारे साथ हर्याना के स्वास्त मंतरी जो हमें बता रहे थे कि करोना वाइरस जैसे घातक वाइरस से निभन डेके लिए परदेश सरकार की त्यारिया पुकता है और बकैदा इसके लिए आईसोलेशन वाड से लेकर अन्य चीजों पर सरकार काम कर रही है वह इस मामने को लेकर हमने सूर्वे के स्वास्तमंत्री अनल विड़ से बात चित की उन्होंने बताया कि करोना वायरस को लेकर प्रदेश में अलट पहले से ही जारी कर जा गया है खास तोर पर जन्वरी के महीने में चाइना से आने वाले लोगों पर नजर रखी जा रही है बीमारी से संबंदित नहीं है हमारे साथ इस समय नागरिक हस्पताल के डॉक्टर है डॉक्टर वीजे उन से बादसीत करेंगे क्या कुछ त्यारियां डॉक्टर अब कैसी जो है आदेश दिये गई है स्वास्ते विभाग की ओर से यहां पर करोना वाइरस के मरीजों के लिए इसमें जो है जिला प्रसाशन की तरफ से भी कुछ पतराचार जो है रसीव हुए थे पी-म ओफिस में तो उसके रिगार्डिंग जो है कल एक मेटिंग भी थी जिसमें जो है जो सारे डॉक्टर्स को जो है निर्देश दिये गए कि उन्होंने जो है जन सदारन को अभेर करना है कि इसमें कोई पैनिक होने की कोई आवशकता नहीं है यानि हम कह सकते हैं कि अमबाला का जो नागरिक हस्पताल है वो पूरी तरह से त्यार है अगर कोई ऐसा केस है बिल्कुल डेफिनेटली इसके लिए जितने भी है इसकी रोक थाम और जो भी इसका बंदोबस किया गया है प्रदेश के स्वास्ते विभाग की तरफ से बकैदा हस्पताल परशासन को निर्देश दिये गए है कि किस तरीके से इस वाइरस से सम्मंदित मरीजों को जानकारी दी जाए जहां एक तरफ प्रदेश के सरकार और स्वास्ते भाग मुस्तेड है तो वहीं पोने लैब में भेजे गए सभी सेंपल फिल साबित हुए दिसकार्थ ये है कि कोई भी सेंपल करोना वाइरस का पॉजितिव नहीं पाया गया लेकिन पड़ोसी देश चीन के हालातों ने भारत में डर्ग का माहौल पैदा कर दिया है सरकार भी जनतार में अपरा तफ्री ना पहले इसी के लिए जागुर्ता फिलाने का पर्यास कर रही है पिर डिपोट का बें अबिताग